देखो भाई, मार्वल के what if के बारे में तो आपने सुना ही होगा, जहां अगर कोई कैरेक्टर मरता नहीं तो क्या होता और उससे सारी सिचुएशन ही कैसे बदल जाती, उसके बारे में फिक्शन के थ्रू हमें बताया गया था। एंड इंडिया में भी पहली बार यह कॉन्सेप्ट लागू किया है, वो भी एक हिस्टोरिकल इवेंट पर, कि गोडसे अगर Gandhi को गोली मारता पर इवेंचुअली अगर Gandhi जी बच जाते तो क्या होता। और उसके लिए सबसे पहले तो मैं दाद देना चाहूंगा इसके मेकर्स की कि उन्होंने इतना बड़ा रिस्क लिया, क्योंकि भाई साहब इस पर हो सकता है कि कंट्रोवर्सी भी हो, विचारों की कंट्रोवर्सी, Ideology की कंट्रोवर्सी। बात करते हैं आगे। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। देखो, हमारे आसपास तीन तरह के लोग होते हैं, एक जो किसी बात को मानते हैं, दूसरे जो नहीं मानते, तीसरे वो जो दोनों हिस्सों को मानते हैं और न्यूट्रल बैठे रहते हैं। For example, Pathaan movie release हुई, उसको कुछ लोग सिर पर नचा रहे हैं तो कुछ लोग हाथ थू बोलकर निकल जा रहे हैं और कुछ दोनों के झगड़ों के मजे ले रहे हैं। तो ये Movie इसी Ideology को सामने रखती है, जहां हमें ये समझाने की कोशिश की जाती है कि ना Gandhi जी गलत थे ना Godse. It is totally an ideology conflict movie, जैसे इस Movie का टाइटल भी है, Gandhi Godse विचारों का युद्ध। वैसे देखा जाए तो Gandhi Godse के आगे फिलहाल Pathaan खड़ा है, तो आपको क्या लगता है Gandhi Godse movie Pathaan के आगे टिक पाएगी? आपका जो भी ओपिनियन है आप आराम से Trago पर जाकर सबमिट कर दो, क्योंकि यहाँ सिर्फ यस और नो का ओपिनियन देने से आप पैसे कमा सकते हो। जैसे कि क्या Pathaan movie 30 January तक 150 crore या उससे ज्यादा कमा पाएगी? और क्योंकि मैं श्योर हूँ तो मैंने यस पर हजार रुपए इन्वेस्ट कर दिए। इसी तरह Trago पर अलग अलग कैटेगरीज मिल जाएगी, जैसे क्रिकेट, फुटबॉल, एंटरटेनमेंट, यूट्यूब वगैरह वगैरह, जहां किसी भी क्वेश्चन का यस और नो में जवाब देकर आप पैसे कमा सकते हो। इससे आपको फर्स्ट रिचार्ज पे 20% कैशबैक तो मिलेगा ही, लेकिन एक दिन में सबसे ज्यादा प्रॉफिट बनाने वाले को एक मोटोरोला जी थर्टी टू, दूसरे को एक वन प्लस बड्स जी टू और तीसरे को एक बोट स्मार्ट वॉच मिलेगा। तो मेरी डिस्क्रिप्शन लिंक से Trago app डाउनलोड करके मेरा कूपन कोड YBH25 use करो और 25 रुपए का इंस्टेंट बोनस पाओ। स्टोरी उसी समय की है जब पार्टीशन हुआ था। उसके बाद जिस तरह से हिंदू मुसलमान के बीच दूरियां और मतभेद हुए और जिस तरह से ब्रूटल हत्याएं भी हुई, वो इसमें दिखाई गई है, जिसका पूरा दोष गोडसे ने Gandhi जी के मत्थे मार दिया था। अब इतिहास के पन्नों में भी लिखा हुआ सच कितना सच है वो ना मैं जानता हूं ना आप। जो हमें सिखाया जाता है या दिखाया जाता है हम उसी पर बिलीव करते हैं। यहाँ इस Film में हमें न्यूट्रल वे में सिखाया भी जाता है और दिखाया भी जाता है कि कौन सही था और कौन गलत। पर क्योंकि ये Film what if वाले जॉनर में आती है, यानी अगर ये होता तो क्या होता वाले जॉनर में आती है, तो ये बस फिक्शन बनकर रह जाती है, जिसमें थोड़ी बहुत कॉमेडी भी डाली गई है। I mean जितनी रिक्वायरमेंट थी बस उतनी ही है। और सबसे ज्यादा हंसी तब आती है जब खुद Gandhi जी हंसते हैं। उनके हंसी पर सारे थिएटर में जितने भी लोग थे वो सारे हंस रहे थे। Movie देखोगे तो समझ में आ ही जाएगा। पर मानना पड़ेगा Gandhi जी के रोल को और गोडसे के रोल को निभाने वाले दोनों एक्टर्स ने कमाल का काम किया है। एकदम ऐसा लगता है मानो दोनों हमारे सामने रियल में खड़े हैं और बात कर रहे हैं। इवन हालांकि ये एक Film है, लेकिन जब जब Gandhi Godse एक साथ आमने सामने आते हैं, it feels like कि कोई स्टेज परफॉर्मेंस चल रही हो। इतनी अच्छी एक्टिंग। जब जब उन दोनों के मुंह से कोई भी डायलॉग निकले, उनमें इतना ज्यादा डीप मीनिंग है कि आप सोचने पे मजबूर हो जाओगे कि मैं इसका साइड लूं कि उसका, ये गलत है कि वो गलत है। एंड इसी कश्मकश को धीरे-धीरे आपके अंदर से निकाला भी जाता है। Movie के डायलॉग्स काफी हार्ड हिटिंग है, लाइक सरकारें हुकूमत करती है, सेवा नहीं करती। और एक बंदा आकर गोडसे से कहता है कि अंग्रेजों ने हमारे देश पर इतने जुल्म किए, तब उनको तुमने एक पत्थर तक फेंक के नहीं मारा और Gandhi जी पर सीधा गोली चला दी। Movie की लेंथ काफी छोटी है और आपको किसी भी सीन में बोर नहीं होगा, तो अल्टीमेटली ये आपको एंगेज करके तो रखेंगे ही। और मैं पहले ही बोल रहा हूं कि ये कोई मसाला Film नहीं है, it's a drama of history fiction combination, but one time watch तो जरूर है। मैं दूंगा इस Film को 3 आउट ऑफ 5 स्टार्स। और मेरी डिस्क्रिप्शन के लिंक से Trago पर विजिट करना मत भूलना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।